Subscribe कीजिए YouTube channel new ideas को और दबाइए बेल आइकन हमारे वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel new ideas YT में। गाइस, आप लोगों की डिमांड थी कि O Level का जो ओल्ड सिलेबस है और उसमें जो सेकंड पेपर है m2r4, यानी कि internet technology and web designing, इसकी Clasess Notes के साथ में प्रोवाइड कराई जाएं, क्योंकि आपको मालूम होना चाहिए कि मैं आपको अभी तक सिर्फ और सिर्फ सी लैंग्वेज यानी कि m3r4 की ही Notes और कंप्लीट Clasess प्रोवाइड करा रहा था, लेकिन काफ़ी सारे लोगों की डिमांड थी कि m2r4 की भी कंप्लीट Clasess Note के साथ में प्रोवाइड कराई जाएं। तो आज से मैं, आज 15 अक्टूबर से मैं m2r4 की Clasess स्टार्ट कर रहा हूं। मैं अपनी तरफ से पूरा प्रयास करूंगा कि मैं आपको समझा सकूं ताकि आपका एग्ज़ाम अच्छे ग्रेड से क्रैक हो जाए, आप पास हो जाएं। सो गाइस, इस वीडियो में हम लोग सबसे पहले जो आपका सिलेबस है m2r4 का, उसको डिस्कस करेंगे कि आपको कौन-कौन से चैप्टर पढ़ने हैं और उन चैप्टर के अंतर्गत कौन-कौन से टॉपिक हैं और उनमें से कौन से ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं जो आपको अधिक से अधिक अच्छे तरीके से उनको पढ़ना चाहिए। Then इसके बाद मैं आपको जो मैंने ई नोट्स तैयार किए हुए हैं, ठीक है, मैं उनको आपको दिखाऊंगा कि नोट्स कैसे दिखते हैं। अगर आपको समझ में आता है तो आप उनको परचेज़ कर सकते हैं। Then इसके बाद नोट्स की खासियत क्या है और साथ ही जो भी नोट्स से संबंधित पूरी जानकारी होगी, Clasess संबंधित पूरी जानकारी होगी, वो मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। तो आइए देखते हैं सबसे पहले कि आपको m2r4 का सिलेबस क्या है। के टोटल 11 चैप्टर हैं और जिनमें से जो पहला चैप्टर है उसका नाम है इंट्रोडक्शन टू इंटरनेट। इसके अंतर्गत आपको पढ़ना पड़ेगा कि इंटरनेट क्या होता है, इंटरनेट की ग्रोथ कैसे हुई, इंटरनेट का ऑनर कौन है, anatomy of internet, ARPANET and internet history of world wide web, basic internet terminology, net etiquette, internet protocol, commerce on internet, governance on the internet, impact of internet on society, crime on through the internet. तो आपको ये सारे टॉपिक पढ़ने हैं इस चैप्टर के अंतर्गत और यहाँ से आपके एग्जाम में पार्ट वन में एमसीक्यूज ज़्यादा आते हैं थ्योरी की अपेक्षा। Then इसके बाद जो सेकंड चैप्टर है उसका नाम है TCP/IP internet technology and protocol. इसके अंतर्गत आपको packet switching technology, internet protocol, TCP/IP, router, internet addressing scheme, machine addressing, IP address, email addresses और रिसोर्सेस एड्रेस के बारे में बताया गया- जाएगा। और ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आने के चांस हर बार ज़्यादा रहते हैं और यहीं से क्वेश्चन ज़्यादा आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं थ्योरी के पोर्शन में। Then इसके बाद जो नेक्स्ट चैप्टर है and that is internet connectivity, कि इंटरनेट से कनेक्टिविटी कैसे होती है, उसके टाइप्स कौन-कौन से हैं, जैसे कि आपका लेवल 1 हो गया, लेवल 2, लेवल 3, ठीक है, setting up a connection, hardware कौन-कौन सी रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है, सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट कौन-कौन से, कौन-कौन से सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट होती है, I S P क्या होता है, डब्ल्यू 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 क्या होता है, डायलअप कनेक्शन क्या होते हैं, स्लिप पी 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 क्या है, तो आपको ये सारे यहाँ पर पढ़ने को मिलेंगे इस चैप्टर के अंतर्गत। देन इसके बाद जो नेक्स्ट चैप्टर है and that is internet network. इसके अंतर्गत आपको नेटवर्क क्या होता है, लैन मैन वैन क्या होती है, नोड क्या होता है, नेटवर्क सिक्योरिटी क्या होती है, सर्वर क्या होता है, क्लाइंट क्या होता है, टोपोलॉजी क्या होती है, पीयर टू पीयर नेटवर्क क्या होता है, एथरनेट क्या होता है, F D D I, A T M and internet. तो जो आपका फोर्थ चैप्टर है और सेकंड चैप्टर है, ये आपके दोनों ही मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं और यहाँ से हर बार आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है थ्योरी के पोर्शन में, यानी कि लॉन्ग क्वेश्चन। देन इसके बाद जो नेक्स्ट चैप्टर है and that is services on internet, कि इंटरनेट पे कौन कौन सी पॉपुलर सर्विसेज हैं, जैसे कि आपका ईमेल हो गया, डब्ल्यू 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 हो गया, टेलनेट, F T P, I R C और सर्च इंजन। तो आपको इनके बारे में यहाँ पर पढ़ने को मिलेगा इस चैप्टर के अंतर्गत। देन इसके बाद ईमेल यानी कि इलेक्ट्रॉनिक मेल, ईमेल नेटवर्क क्या होता है, सर्वर क्या होते हैं, ईमेल के प्रोटोकॉल कौन कौन से होते हैं, S M T P, POP three, I M I four, M I M E six, structure of an email क्या होता है, ईमेल हेडर क्या होता है, बॉडी क्या होता है, ईमेल क्लाइंट क्या होता है, आउटलुक एक्सप्रेस क्या होता है, वेब बेस्ड ईमेल क्या होता है, ईमेल इनक्रिप्शन क्या होता है। तो यहाँ से भी आपके एग्जाम में पार्ट टू में क्वेश्चन आते हैं, लेकिन उनकी अपेक्षा यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते हैं। देन इसके बाद करंट ट्रेंड्स ऑन इंटरनेट, कि इंटरनेट पर करंटली में क्या ट्रेंड कर रहा है, कौन सी लैंग्वेज है, कौन सा इंटरनेट फ़ोन है, कौन सा इंटरनेट वीडियो है, कोलैबोरेटिव कंप्यूटिंग और ई कॉमर्स। तो आपको इस चैप्टर के अंतर्गत ये सब पढ़ने को मिलेगा। देन इसके बाद वेब पब्लिशिंग एंड ब्राउजिंग, ये क्या होती है, एस जी एम एल क्या होता है, वेब होस्टिंग क्या होती है, H T M L, C G I, ठीक है, C G I, documents interchange standard, component of web publishing, document management, web page design consideration and principle, search and meta search engine, W W W, browser, H T T P, publishing tool. तो ये चैप्टर भी इंपॉर्टेंट है और यहाँ से एक ही दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, वो ये कि सर्च और मेटा सर्च इंजन क्या होता है, सी जी आई क्या होता है, वेब होस्टिंग एंड ब्राउजिंग क्या होती है। इसके अलावा यहाँ से कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। देन इसके बाद H T M L programming basic, यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है और आपको पाँच से पंद्रह नंबर तक की देखा जाता है। एक बार सेट आया था, क्वेश्चन पेपर आया था जिसमें आपकी ट्वेंटी फोर मार्क्स की सिर्फ एच टी एम एल थी और ये बिल्कुल ईजी होती है, आपको इसमें कुछ भी रटना नहीं होता है, सिर्फ आपको इसमें प्रैक्टिस की आवश्यकता होती है। मैं भी आप, मैं आपको इसे प्रॉपर तरीके से स्टेप बाय स्टेप समझाने का प्रयास करूंगा। देन इसके बाद जो नेक्स्ट चैप्टर है and that is tenth, interactivity tools.
कि वो कौन कौन से टूल्स हैं जो आपको वेबसाइट और वेब पेज के साथ में इंटरेक्ट होने के लिए यूज़ किए जाते हैं। A S P, V B script, Java script, Java and front page और फ्लैश। तो ये आपके टॉपिक हो गए टेंथ चैप्टर के अंतर्गत। देन इसके बाद जो चैप्टर लास्ट है and that is eleven, internet security management concepts, information privacy and copyright issue. तो इसके अंतर्गत आपको इंटरनेट सिक्योरिटी का ओवरव्यू, फायरवॉल क्या होता है और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देन इसके बाद internet security management concepts and information privacy and copyright issues, basic of asymmetric crypto system. तो ये आपके चैप्टर्स थे और उनके अंतर्गत आने वाले टॉपिक्स थे जिनके बारे में मैंने आपको बताया है और हम लोग स्टेप बाय स्टेप इन टॉपिक्स को कवर करेंगे। ठीक है, अब देखते हैं कि जो नोट्स हैं वो किस टाइप के हैं। ध्यान दीजिए, जो नोट्स हैं साथियों, जो नोट्स हैं जो आपको मिलेगा हिंदी में वही पोर्शन आपको मिलेगा इंग्लिश में। ऐसा कुछ भी नहीं है कि हिंदी की पीडीएफ अलग है, इंग्लिश की पीडीएफ अलग है। ठीक है, और यहाँ पर मैंने आपको बिल्कुल सरल से सरल भाषा में जो कंटेंट है उसको प्रोवाइड कराने का प्रयास कराया है। और साथ ही जो खास बात इनमें है वो ये कि जो मैंने आपको यहाँ पर थ्योरी दी हुई है उसमें हमने उन क्वेश्चंस को भी इंक्लूड किया हुआ है जो आपके एग्ज़ाम में पार्ट वन में पूछे जा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन आता है, मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर, आपसे पूछता है कि इंटरनेट हाईवे किसे कहते हैं। और ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में कई बार आ चुका है, अलग अलग एग्जाम्स में कई बार पूछा गया है। अगर आप लोग कंपटीशन की तैयारी करते होंगे तो ये क्वेश्चन आपको देखने को मिला होगा। तो जो आपका इंटरनेट है इसे हम लोग इंफॉर्मेशन हाईवे कहते हैं। तो कहने का मीन्स ये है कि जो मैंने ये नोट्स प्रिपेयर किए हुए हैं इनको हमने बिल्कुल आसानी आसान भाषा में और साथ ही जो आपके एग्जाम में पार्ट वन में एमसीक्यूज बन सकते हैं मैंने उनको भी यहाँ पर उन पॉइंट्स को यहाँ पर इंक्लूड किया हुआ है। ठीक है, तो पहली बात ये हो गई। दूसरी बात यह है कि जो आपको पीडीएफ मिलेगी हिंदी में, सेम उसी को ट्रांसलेट किया गया है इंग्लिश में। हिंदी और इंग्लिश की पीडीएफ अलग अलग नहीं है, समझे कि मतलब हिंदी का कंटेंट अलग हो और इंग्लिश का कंटेंट अलग हो। दूसरी बात ये हो गई। तीसरी बात यह है कि जो आपकी वीडियो क्लास होंगी वो आपको मिलेंगी चैप्टर वाइज वीडियोस, और जो वीडियोस रहेंगी वो आपको यूट्यूब पर ही मिलेंगी। लेकिन जब उस जब लेकिन वो वीडियो आपको ऐसे नहीं दिखाई देगी, जब आप नोट्स परचेज़ करेंगे तो आपको वीडियो दिखाई देगी। मैं आपको लिंक दूंगा तो आप इस वीडियो को देख पाएंगे। तो कहने का मीन्स ये है कि जो आपकी वीडियोस रहेंगी वो यूट्यूब पर ही रहेंगी और आप जितनी बार चाहें उतनी बार उन वीडियोस को देख सकते हैं, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। देन इसके बाद जो Clasess रहेंगी वो रिकॉर्डेड रहेंगी। ध्यान दीजिए, जो Clasess हैं वो लाइव नहीं होंगी क्योंकि हमारे पास वो रिसोर्सेज नहीं है जो कि लाइव करने के लिए चाहिए। तो मैं आपके साथ में एक चैप्टर जब कंप्लीट करा दूंगा वीडियोस के माध्यम से, तो जो भी आपके डाउट्स हों आप उसे कमेंट कर दीजिए या मैसेज कर दीजिएगा, तो हम उस चैप्टर को कंप्लीट करने के बाद जो भी आपके डाउट्स होंगे उसको हम लोग अगले वीडियोज़ में कवर करेंगे। ठीक है, क्योंकि हो सकता है कि आपके इस वीडियोस में से कुछ ना कुछ डाउट हों, लेकिन मैं पूरा प्रयास करूँगा कि आपके कोई डाउट ना बने। लेकिन अगर कोई डाउट होंगे तो हम लोग चैप्टर के एंड होते ही उन डाउट्स को क्लियर करेंगे।
Then इसके बाद जो आपका ये बुक है M2 r4, ये हम आपको 20 से 25 Clasess में और अधिकतम 28 Clasess में फिनिश कर देंगे, ठीक है। फिनिश करने का मतलब ये नहीं कि हम सिर्फ खाता पूरी करेंगे, ऐसा नहीं है। आपको समझ में आना चाहिए, क्लास ज़्यादा हो जाएंगी कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मेरा मेरा मेन उद्देश्य है कि आपका एग्ज़ाम क्रैक हो जाए, आपको समझ में आए, क्योंकि सिर्फ रटने से कुछ नहीं होगा। क्योंकि अगर आप लोग O Level कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है आप किसी गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे होंगे और जो भी O Level से संबंधित जॉब्स होती हैं उनमें आपका कंप्यूटर पोर्शन भी आता है, तो आपको इसको रटना नहीं है, समझना है, क्योंकि आपका जो सिलेक्शन आगे होगा, जब आपको जॉब मिलेगी उसमें इसका भी काफ़ी ज़्यादा रोल इंपॉर्टेंस होने वाला है, ठीक है। तो ये आपकी हो गई। Then इसके बाद हम लोग चैप्टर वाइज वीडियोस कंप्लीट करने के बाद जो आपके ओल्ड पेपर हैं उनको सॉल्व करेंगे स्टेप बाय स्टेप पूरे फुल एक्सप्लेनेशन के साथ में। Then इसके बाद जो आपके पार्ट वन में एमसीक्यूज़ आते हैं जो आपके एग्ज़ाम में आ सकते हैं और जो आपके एग्ज़ाम के लेवल के हैं उनको हम लोग वहाँ पर डिस्कस करेंगे। Then इसके बाद जब आपका एग्ज़ाम होने वाला होगा तो उसके 10 से 15 दिन पहले मैं आपको एक मॉडल पेपर प्रोवाइड कराऊंगा ताकि आप अपनी तैयारी को आंक सकें कि जो आपने तैयारी की है वो किस लेवल की है। जो मैं आपको मॉडल पेपर प्रोवाइड करा रहा हूँ आप उसको कितना परसेंट सॉल्व कर पाते हैं, तो इससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि जो आपने तैयारी की है वो कितने हद तक सही है, अभी आपको कितनी मेहनत करने की आवश्यकता है, ठीक है। तो ये आपका रहा पूरा का पूरा M2 r4 की क्लास और Notes के बारे में। अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो जो पहले के 25 स्टूडेंट रहेंगे उनके लिए फ़ीस सिर्फ और सिर्फ दो सौ रुपये तय की गई है। इसी में आपको पूरा कंप्लीट m2 r4 का स्टडी मटेरियल मिलेगा जो आपको चाहिए आपको आपके एग्ज़ाम को अच्छे ग्रेड से पास करने के लिए, ठीक है। जो 25 स्टूडेंट के बाद इनरोल करेंगे इस बैच में उनके लिए फ़ीस जो रखी गई है वो रखी गई है दो सौ सैंतीस रुपये। कितनी रखी गई है? दो सौ सैंतीस रुपये। चूँकि आज ही हमारे चैनल ने आपके सपोर्ट से बीस हज़ार सब्सक्राइबर पूरे किए हुए हैं, तो इस खुशी में हम लोग यहाँ पर टेन रुपीज़ का डिस्काउंट दे रहे हैं। तो आपको सिर्फ और सिर्फ दो सौ सत्ताईस रुपये पे करने होंगे पच्चीस स्टूडेंट के अगर आप बाद में इनरोलमेंट करते हैं तो। अगर आपको पूरी इन्फॉर्मेशन चाहिए इनके बारे में तो आपको यहाँ पर मेरा व्हाट्सएप नंबर दिखाई दे रहा होगा, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ seven six zero seven four one eight eight one seven. आप मुझे इस पर मैसेज कर दीजिए या कॉल कर लीजिए, तो मैं आपको पूरी फुल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा दूंगा कि आपका पेमेंट कैसे करना है, ठीक है। और मैंने आपको बता दिया है कि आप इस क्लास को कैसे ज्वाइन करेंगे, आपको इसमें क्या-क्या मिलेगा। फिर भी कोई क्वेरी हो तो आप उसे कमेंट कर दीजिएगा। सो गाइस, ये रहे Notes, मैं आपको जल्दी से दिखा देता हूँ। इसकी पीडीएफ ये रही, बिल्कुल कलरफुल रखी गई है, आसान आसान रखी गई है ताकि आपको पढ़ने में दिक्कत ना हो। और अगर आप चाहें तो आप इसका प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। ये आपका रहा हिंदी पीडीएफ और इसी जस्ट नीचे आपकी ये है इंग्लिश पीडीएफ, ठीक है। आप देखेंगे सेम टू सेम कंटेंट है, इसमें कोई भी चेंजमेंट नहीं है कि हिंदी का कंटेंट अलग हो और इंग्लिश का कंटेंट अलग हो। तो आपने यहाँ से पीडीएफ देख ली है, मैं आपको एक दो पीडीएफ और दिखा देता हूँ ताकि आपको समझने में आसान।
आप यहाँ पर देखते हैं ये आपका चैप्टर सिक्स है, ये आपका ईमेल चैप्टर है और यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि POP three I M F four में डिफरेंस क्या होता है। तो हमने बिल्कुल यहाँ पर बाखूबी तरीके से इमेज के साथ में बिल्कुल प्रॉपर तरीके से आपको बताने का प्रयास किया है कि आपका, आपको पढ़ने में दिक्कत ना हो। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर डिफरेंसेस हैं, क्योंकि आपको डिफरेंसेस भी आपके एग्जाम में आते हैं और ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि S M T P, POP three और I am F four में डिफरेंस क्या होता है। तो ये रहा नोट्स के प्रीव्यू, जो कंटेंट हिंदी में है वही सेम टू सेम आपको मिलेगा इंग्लिश में। तो अगर आप चाहें तो आप ई नोट्स और Clasess को परचेज कर सकते हैं। सो आइए क्या करते हैं कि इस वीडियो में कुछ टॉपिक डिस्कस कर लेते हैं, बाकी हम लोग अगली, अगले दिन से हम लोग जो Clasess हैं उनको कंटिन्यू करेंगे। चलिए देखते हैं। फर्स्ट चैप्टर नाम है इंट्रोडक्शन टू इंटरनेट, इंटरनेट का परिचय। तो इंटरनेट के बारे में जानने से पहले हम समझते हैं कि नेटवर्क क्या होता है। तो जो नेटवर्क होता है, जब दो या दो से अधिक कंप्यूटर आपस में इस तरह से जुड़े हों कि वह आपस में कम्युनिकेशन व फाइल को शेयर कर सकें, यानी कि जो फाइल्स हैं, जो डेटा फाइल्स हैं, कम्युनिकेशन वो कर सकें, फाइल को शेयर कर सकें, तो उसको हम बोलते हैं नेटवर्क। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आया था कि जब जब पाँच या पाँच से अधिक कंप्यूटर आपस में कनेक्ट होते हैं क्या तभी उसे हम नेटवर्क कहेंगे? तो ऐसा नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर आपके पास कम से कम दो पीसी हैं या फिर दो से अधिक हैं तो वो भी एक नेटवर्क होता है। कम से कम पाँच पीसी या हम बोल सकते हैं कंप्यूटर की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो जो नेटवर्क होता है उसमें कम से कम दो या दो से अधिक कंप्यूटर होते हैं जो आपस में इस तरह से जुड़े हुए होते हैं, कनेक्ट होते हैं कि वो आपस में डेटा को शेयर कर सकें और कम्युनिकेशन कर सकें, तो उसको बोलते हैं नेटवर्क। लेकिन जो नेटवर्क से जुड़े कंप्यूटर होते हैं वो कम्युनिकेशन के लिए कुछ प्रोटोकॉल्स, कुछ नियम का पालन करते हैं जिसे हम बोलते हैं प्रोटोकॉल। और अगर आप नेटवर्क स्थापित करने जा रहे हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर चार कंपोनेंट की रिक्वायरमेंट होगी। पहला है सेंडर, दूसरा है रिसीवर, तीसरा है मीडियम, चौथा है प्रोटोकॉल। आइए समझते हैं एग्जाम्पल के थ्रू। फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक पीसी है, इसका नाम है पीसी वन, और अगर आपको जो आपके पीसी में जो डेटा है आप उस डेटा को किसी अन्य पीसी के साथ में शेयर करना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास एक पीसी और होना चाहिए। तो फॉर एग्जांपल ये पीसी वन था और ये पीसी टू है, तो एक कंप्यूटर ये हो गया, एक कंप्यूटर ये हो गया। आपके पास डेटा था, आप इस डेटा को दूसरे पीसी में सेंड करना चाहते थे, तो ये आप हो गए सेंडर जो डेटा को सेंड कर रहा है, और जो कंप्यूटर या जो पीसी डेटा को रिसीव कर रहा है उसको हम बोलते हैं रिसीवर। लेकिन यहाँ पर जो आप डेटा शेयर कर रहे हैं या कम्युनिकेशन कर रहे हैं तो उसके लिए आपके पास एक माध्यम होना चाहिए कि जो डेटा है, जो कम्युनिकेशन है वो किस माध्यम से हो रहा है। वायरलेस है, यानी कि यहाँ पर जो कम्युनिकेशन हो रहा है बिना तार के हो रहा है या फिर तार के साथ में हो रहा है। आपने कभी-कभी देखा होगा कि जो आपके लैपटॉप होते हैं उसमें बाय डिफ़ॉल्ट पहले से ही वाईफाई का फीचर दिया हुआ होता है और अपने आप मोबाइल से आप उस कंप्यूटर उस लैपटॉप में जो नेट है उसको शेयर कर सकते हैं। लेकिन जो आपके डेस्कटॉप कंप्यूटर होते हैं उसमें आपको एक पोर्ट मिलता है लैन का। जब आप उसमें लैन के केबल को इंसर्ट करते हैं तब आप उस डेस्कटॉप कंप्यूटर में नेट को एक्सेस कर पाते हैं। तो कहने का मीन्स ये है कि जो आपका डेस्कटॉप कंप्यूटर है आप उसमें जब नेट एक्सेस कर रहे हैं तो वो आपका एक वायर्ड मीडियम से आप उसको एक्सेस कर रहे हैं यूजिंग मॉडेम। जबकि जो आप वाईफाई और हॉटस्पॉट के थ्रू जो नेट का कम्युनिकेशन कर रहे हैं वो आपका होता है वायरलेस। तो कहने का मीन्स ये है कि ये एक आपका हो गया सेंडर, दूसरा हो गया रिसीवर और एक हो गया मॉडेम, सॉरी एक हो गया मीडियम, कि किस माध्यम से डेटा इंटरचेंज हो रहा है, कम्युनिकेशन हो रहा है। देन इसके अलावा कुछ नियम होते हैं, कुछ रूल्स होते हैं, रेगुलेशंस होते हैं जिन्हें इन कंप्यूटर्स को फॉलो करना होता है जो भी नेटवर्क से जुड़े हुए होते हैं, तो उसको हम बोलते हैं प्रोटोकॉल। तो कहने का मतलब यह है कि नेटवर्क को इस्टेब्लिश करने के लिए आपके पास सेंडर, रिसीवर, मीडियम और प्रोटोकॉल की रिक्वायरमेंट होती है। और जब दो या दो से अधिक पीसी इस तरह से कनेक्ट हों कि वो आपस में डेटा को कम्युनिकेट कर सकें, डेटा को शेयर कर सकें, तो वो आपका होता है नेटवर्क। तो जो इंटरनेट है, तो आपको नेटवर्क समझ में आ गया होगा। अगर आपने नेटवर्क समझ लिया तो आपको इंटरनेट के बारे में समझने में आसानी होगी। आइए देखते हैं। तो यहाँ पर लिखा गया है कि जो इंटरनेट है वो नेटवर्कों का नेटवर्क है। तो कहने का मतलब ये है कि जो नेटवर्क, जो इंटरनेट है ना, वो कई सारे नेटवर्कों का कलेक्शन है, नेटवर्कों का नेटवर्क है, जिसमें आपके प्राइवेट, पब्लिक, बिजनेस और गवर्नमेंट नेटवर्क को केबल, सैटेलाइट, राउटर और गेटवे के माध्यम से कनेक्ट किया गया है, जोड़ा गया है। गाइस, अगर आप लोग अपने घर पे कोई या अपनी कंपनी में आपके पास फॉर एग्जांपल आपके पास चार पीसी हैं, आप इन चार पीसीस को आपस में कनेक्ट करते हैं, तो इस केस में जो आप डेटा को शेयर कर सकते हैं, कम्युनिकेशन कर सकते हैं, आप इन्हीं चार कंप्यूटर पर ही कर सकते हैं जो जहाँ पर इनको इस्टेब्लिश किया गया है। ये आपका एक नेटवर्क का एग्जाम्पल है। लेकिन आप चाहते हैं कि जो आपके पास डेटा है उसे आप किसी दुनिया में कहीं पर भी जो बैठा हुआ है आदमी, जो कंप्यूटर है, उसके साथ में आप शेयर करना चाहते हैं, तो उस केस में आपको अपने कंप्यूटर को इंटरनेट से कनेक्ट करना होगा। तो कहने का मतलब ये है कि जो आपका इंटरनेट है ना, ये कई सारे नेटवर्कों से मिलकर बना हुआ है, जिसमें आपके हर तरीके के नेटवर्क शामिल हैं। देन इसके बाद जो इंटरनेट है, जो इंटरनेट है वो डिवाइसेस के बीच में, डिवाइसेस और नेटवर्क के बीच में कम्युनिकेशन करने के लिए इंटरनेट प्रोटोकॉल सूट, जिसे हम बोलते हैं टी सी पी I P, और टी सी पी I P का फुल फॉर्म होता है transmission control protocol, internet protocol, और पैकेट स्विचिंग का प्रयोग करता है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि जो इंटरनेट है वो किसका प्रयोग करता है, और आपके एक ऑप्शन देता है, पहला ऑप्शन सर्किट स्विचिंग, दूसरा option message switching, option C packet switching और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपको टिक करना है पैकेट स्विचिंग, क्योंकि जो इंटरनेट है वो पैकेट स्विचिंग का यूज़ करता है।
आपके एग्जाम में क्वेश्चन आया है कि जो इंटरनेट है, जो इंटरनेट है उसे हम क्या कहते हैं, तो आपका आंसर आएगा इंफॉर्मेशन हाईवे। और ये क्वेश्चन भी आपके अलग अलग एग्जाम्स में कई बार पूछा गया है कि इंफॉर्मेशन हाईवे, सूचना राजपथ किसे कहते हैं, तो आपको टिक करना है इंटरनेट। तो ये आपका था इंटरनेट। कहने का मतलब ये है कि ये नेटवर्कों का नेटवर्क है जिसमें आप दुनिया, आप कहीं से भी कभी भी किसी भी दुनिया की इंफॉर्मेशन को एक्सेस कर सकते हैं। दुनिया में कहीं भी कंप्यूटर रखा हुआ है, आप उससे कम्युनिकेशन कर सकते हैं, डेटा को डेटा फाइल शेयर कर सकते हैं, आप कुछ भी कर सकते हैं। देन इस अब हम बात करते हैं कि हम लोग इंटरनेट के थ्रू कौन कौन सी सर्विसेज यूज़ कर सकते हैं, यानी कि इंटरनेट का यूज़ कहाँ कहाँ हम लोग कर सकते हैं। तो जो, जो सबसे पहला है एंड दैट इज़ एजुकेशन, शिक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो इंटरनेट के कारण स्टूडेंट कहीं से कभी भी अपनी तैयारी कर सकते हैं। कई सारी वेबसाइट ऑनलाइन एजुकेशन प्रोवाइड करती हैं। इंटरनेट पर कई सारी बुक्स, ऑनलाइन सहायता वेबसाइट और एक्सपर्ट मौजूद हैं। फॉर एग्जांपल, आप लोग O Level की तैयारी कर रहे हैं और O Level भी एक कंप्यूटर कोर्स है जो कि आपका एजुकेशन के अंतर्गत आता है। तो आप लोग इंटरनेट के कारण ही इस वीडियो को देख पा रहे हैं, तो ये भी आपकी एक इंटरनेट सर्विस है। देन इसके अलावा आप लोग इंटरनेट की हेल्प से इंटरटेनमेंट यानी मनोरंजन कर सकते हैं। आप लोग ऑनलाइन गेम खेल सकते हैं, सीरियल, जोक्स आदि का मनोरंजन कर सकते हैं। देन इसके अलावा आप लोग घर बैठे इंटरनेट की मदद से मूवी की टिकट, एयरलाइन की टिकट, ट्रेन की टिकट, बस की टिकट बुक कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग घर बैठे दुनिया भर की किसी भी जानकारी को, लेटेस्ट न्यूज़ को इंटरनेट के माध्यम से एक्सेस कर सकते हैं। आप लोग घर बैठे किसी भी प्रोडक्ट या फिर सर्विस को ऑनलाइन सेल या फिर परचेज़ कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि आपका अमेज़ॉन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, तो ये वेबसाइट हैं किस टाइप की, ई कॉमर्स वेबसाइट, जहाँ से आप किसी भी प्रोडक्ट या फिर सर्विस को परचेज़ कर सकते हैं। देन फास्ट कम्युनिकेशन, इंटरनेट की मदद से इंस्टेंट मैसेजिंग कर सकते हैं। यह कम्युनिकेशन करने का सबसे तेज़ साधन है। फॉर एग्जांपल, आप लोग व्हाट्सएप के थ्रू चैटिंग करते हैं, मैसेज करते हैं, तो आप देखते हैं कि वो रियल टाइम में होता है, सबसे फास्ट होता है। आप तुरंत का तुरंत दुनिया में वो कहीं पर भी बैठा हो, आप उससे बातचीत कर सकते हैं, कम्युनिकेशन कर सकते हैं। इसके अलावा रिसर्च, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन, प्रोडक्ट की सर्विस का प्रमोशन जैसी सुविधा इंटरनेट प्रोवाइड करता है। तो ये आपका रहा इंटरनेट सर्विसेज। अब बात करते हैं हम लोग ग्रोथ ऑफ इंटरनेट की, कि जो इंटरनेट है उसकी ग्रोथ कैसी हुई। तो शुरुआती दौर में इंटरनेट के यूजर्स बहुत ही कम थे, लेकिन धीरे-धीरे इनकी संख्या काफ़ी काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है। सोशल मीडिया वेबसाइट व मोबाइल टेक्नोलॉजी के कारण इतनी ग्रोथ हो रही है कि दिसंबर, दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे में सिर्फ, सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ सोलह, सोलह मिलियन इंटरनेट के यूजर थे, जबकि मार्च 2000 में इनकी संख्या हो गई कितनी, 304 मिलियन, जबकि सितंबर 2010 में इनकी संख्या हो गई उन्नीस सौ इकहत्तर मिलियन, जबकि 2015 में 3316 मिलियन, जबकि जून 2019 में 4536 मिलियन इंटरनेट यूज़र की संख्या हो गई है। अगर हम बात करें जून 2020 आंकड़ों के अनुसार तो जो संख्या है इंटरनेट यूज़र की वो है आपकी 4833 मिलियन, जो कि विश्व की बासठ परसेंट जनसंख्या है। जो चाइना है, चाइना जो ऐसा कंट्री है जिसमें सबसे ज़्यादा इंटरनेट का यूज़र हैं। देन इसके बाद आपका जो इंडिया है ये दूसरे नंबर पे आता है, जबकि यूएस यानी कि यूनाइटेड स्टेट वो आपका तीसरे नंबर पे आता है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि सबसे ज़्यादा इंटरनेट यूजर किस कंट्री में है, तो आपका आंसर आएगा चाइना। तो ये आपको ध्यान रखना है। सो गाइस, आज की क्लास में बस इतना ही। इसके आगे हम लोग अगली वीडियोस में कवर करेंगे टॉपिक्स को। अगर आपको ई नोट्स चाहिए तो आप हमसे व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आपको यहाँ पर मेरा नंबर दिखाई दे रहा होगा, तो मैं आपको फुल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा दूंगा। सो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you friends.